दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के साथ में अपनी क्लास सेवन्थ geography सब्जेक्ट के चैप्टर नंबर सिक्स के पार्ट सेकंड को डिस्कस करने वाले हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे पार्ट फर्स्ट की वीडियो को नहीं देखा है तो जाओ यार एक बार देख लो, समझ लो, फिर यहाँ पे आना। तो यार आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारे टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट से। तो यहाँ पे बताता है as we go toward higher latitudes there are more temperate deciduous forest, कि भाई जैसे जैसे हम आपके हायर लैटिट्यूड्स की तरफ बढ़ेंगे वैसे वैसे जो आपकी टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट हैं ये आते चले जाएंगे। These are found in the north eastern part of the USA, China, New Zealand, Chile and also found in the coastal region of the Western Europe. अब यहाँ पे बता रहा है कि भाई ये जो आपके जंगल होते हैं ये आपको नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट हो गए जो आपके यूएसए का, वहाँ पे देखने को मिलते हैं, चाइना में देखने को मिलते हैं, न्यूजीलैंड में देखने को मिलती हैं, चिले में देखने को मिलती हैं, और जो आपके कोस्टल रीजन्स होते हैं आपके वेस्टर्न यूरोप के, तो वहाँ पे देखने को मिलती हैं। फिर बताता है they shed their leaves in the dry season, और ये जंगल क्या करते हैं भाई अपने पेड़ों के जो पत्ते होते हैं उनको गिरा देते हैं ड्राई रीजन के अंदर, ठीक है। The common trees are the oak, ash, beech etcetera. यहाँ पे बता रहा है कि भाई जो आपके कॉमन पेड़ यहाँ पे रहते हैं उनमें आते हैं आपके ओक, ऐश, बीच। फिर बताता है deer, foxes, wolves are the animal commonly found, और यहाँ पे जो आपकी डियर होती है, फोक्स होते हैं, यानी कि आपके भेड़िए वगैरह होते हैं, वोल्व्स वगैरह, तो यार वो आपके सारे जानवर हमें यहाँ पे देखने को मिलते हैं। फिर बताता है जैसे कि आपके पक्षी हो गए, पीसेंट्स, उसके बाद monals are also found here. तो इस टाइप के जो आपके बर्ड्स होते हैं वो यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो जो आपका यार यहाँ पे पीसेंट था उसकी पिक्चर आपको यहाँ पे शो कर रखी है। उसके बाद माय फ्रेंड्स आपका जो मोनल था उसकी पिक्चर भी आपको यहाँ पे शो कर रखी है। उसके बाद ये आपको पिक्चर शो कर रखी है आपके टेम्परेट डिसीडियस फॉरेस्ट की। बाकी माय फ्रेंड्स चलो यार अब आपको बताते हैं मेडिटरेनियन वेजिटेशन के बारे में कि भाई ये आपकी किस टाइप की वेजिटेशन है, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है you have learned that most of the east and the north east margins of the continent are covered by the temperate evergreen and the deciduous trees. कि भाई आपने सुना होगा इस बात को कि भाई ज़्यादातर जो आपका ईस्ट और नॉर्थ ईस्ट मार्जिन होता है कॉन्टिनेंट्स का वो आपका टेम्परेट एवरग्रीन और डिसीडियस ट्रीज से कवर होता है। The west and the south west margin of the continent are different, कि भाई जो आपका वेस्ट और साउथ वेस्ट मार्जिन होता है वो कॉन्टिनेंट्स का थोड़ा डिफरेंट होता है इससे। दे हैव मेडिटरेनियन वेजिटेशन, तो वहाँ पे कौन सी वेजिटेशन आपको बता रहा है मिलती है हमें देखने को, वहाँ पे देखने को हमें मिलती है मेडिटरेनियन वेजिटेशन, ठीक है। फिर बताता है it is mostly found in the areas around the Mediterranean Sea in Europe, Africa and Asia, hence the name. उसके बाद बता रहा है कि भाई ये जो आपके टाइप की वेजिटेशन होती है ये मोस्टली हमें जो आपका मेडिटरेनियन सी है ना उसके आसपास की जो आपकी कॉन्टिनेंट्स है वहाँ पे देखने को मिलती है, जैसे कि आपका यूरोप हो गया, अफ्रीका हो गया और एशिया हो गया। तो इसलिए इसका नाम यार हमने यही डाला है, ठीक है।
फिर कहते हैं this kind of vegetation is also found outside the actual Mediterranean region in California, in the USA, South West Africa, South West South America and the South West Australia. बता रहा है कि भाई ये सिर्फ वहीं पे भी हमें देखने को नहीं मिलती है, और भी बहुत सारी जगह हमें देखने को मिल सकती है, जैसे कि आपका कैलिफोर्निया हो गया यूएसए के अंदर, फिर आपका साउथ वेस्ट अफ्रीका हो गया, फिर आपका साउथ वेस्ट अमेरिका हो गया, फिर आपका साउथ वेस्ट ऑस्ट्रेलिया हो गया। फिर कहते हैं these regions are marked और for hot dry summers and mild rainy winters, कि भाई ये जो आपके रीजन्स होते हैं ये आपके इसलिए माने जाते हैं क्योंकि यहाँ पे आपके जो गर्मियाँ होती हैं वहाँ पे बारिश नहीं होती, जबकि सर्दियों में बारिश होती है। फिर बताते हैं citrus fruit such as the orange, figs, olives and grapes are commonly cultivated here because people have remove the natural vegetation in order to cultivate what they want to, there is not much wildlife here. और यहाँ पे बता रहा है कि भाई जो आपके ग्रेप्स वगैरह होती हैं, ओलिव्स होती हैं, फिग्स होती हैं, वो हमें यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलते हैं और यहाँ पे ज़्यादातर लोग खेती करते हैं, तो इसलिए जो ज़्यादातर आपके जो जानवर होते हैं वो हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिलते, ठीक है। तो कुछ इस टाइप के होते हैं आपके मेडिटेरेनियन रीजन, ठीक है। हम यार गाइज आपको यहाँ पे फैक्ट भी बताता है डू you know के अंदर, और कहता है Mediterranean trees adapt themselves to dry summers with the help of their thick barks and wax coated leaves which help them reduce transpiration. और यहाँ पे बता रहा है कि भाई जिस टाइप के इनके पत्ते होते हैं ना और जिस टाइप का इसका तना होता है उसकी हेल्प से क्या कर लेते हैं, अपने ऊपर एक कोटिंग सी होती है इनके ऊपर, जिसकी वजह से ज़्यादातर ट्रांसपीरेशन के अंदर ज़्यादा पानी लूज़ नहीं कर पाते और जो आपका हॉट ड्राई समर होता है वहाँ पे सर्वाइव कर जाते हैं। फिर बताता है Mediterranean region are known as orchards of the world for their fruit cultivation. कह रहे हैं कि भाई इनको हम ऑर्चार्ड्स ऑफ द वर्ल्ड बोलते हैं क्योंकि इनके अंदर जो फ्रूट्स की आपकी खेती होती है ना वो काफ़ी कमाल होती है। फिर यार माय फ्रेंड्स चलो अब आपको बताते हैं कोनिफेरस फॉरेस्ट के बारे में। तो यहाँ पे लेट्स डू के अंदर आपको कहते हैं look around in your surrounding and find out the articles made of hard wood and soft wood. कि आप अपने आसपास देखो और पता लगाओ कि भाई क्या-क्या चीज़ें आपके आसपास हार्ड वुड से बनी है और क्या सॉफ्ट वुड से बनी है, ठीक है। फिर कहते हैं find out and learn the name of few trees of your locality. और आप अपने आसपास के कुछ पेड़ों को देखो, उनके नाम का यहाँ पे पता लगाने की कोशिश करो, ठीक है। उसके बाद कहते हैं in the higher latitudes 50-70 of the northern hemisphere the spectacular coniferous forest are found. कि भाई आपके जो हायर लैटिट्यूड होते हैं जैसे कि आपका 50 हो गया, 70 हो गया, वहाँ पे हमें क्या देखने को मिलते हैं आपके स्पेक्टेकुलर कोनिफेरस फॉरेस्ट, ठीक है, जिसकी फिगर आपको शो कर रखी है गाइज ये वाली। फिर आपको आगे कहते हैं कि there are also called, they are all, these are also called are taiga, इनको हम टाइगा भी बोलते हैं। These forests are also seen in the higher altitudes. These are the trees which Salima found in the Himalayas in the abundance. उसके बाद बताते हैं कि भाई जो इस टाइप की ट्रीज आप यहाँ पे देख रहे हैं, जो सलीमा थी ना वहाँ पे हिमालय के अंदर घूमने के लिए गई थी, तो उसने इस टाइप के पेड़ वहाँ पे ज़्यादा देखे।
There are tall softwood evergreen trees. The wood of these trees are very useful for making pulp which is useful for manufacturing paper and newsprint. उसके बाद बता रहा है कि भाई जो इन पेड़ों से हमें पल्प मिलती है उसका यूज़ हम भाई आपका जो पेपर होता है और जो न्यूज़पेपर होते हैं उनको बनाने में करते हैं और काफ़ी अच्छी हमारे लिए वो रहती है। फिर बताता है match boxes and packing boxes are also made from the soft wood की भाई जो आपकी माचिस होती है और जो आपके पैकिंग बॉक्सेस होते हैं वो भी यार हम इन्हीं की हेल्प से यहाँ पे बनाते हैं। फिर कहते हैं chir, pine, cedar are the important variety of trees in these forest. उसके बाद कह रहे हैं कि भाई जो इस टाइप के आपके पेड़ होते हैं ना यहाँ पे चीर के, पाइन के, तो इनकी वैरायटी यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलती है और यही टाइप के आपके जो पेड़ होते हैं यहाँ पे ज़्यादा होते हैं। फिर कहते हैं the silver fox, mink, polar bear are the common animals found here. कि जो आपकी आपने देखा होगा ना वाइट कलर की लोमड़ी होती है, सिल्वर टाइप की फोक्स, वो यहाँ पे रहती है। फिर मिंक रहते हैं यहाँ पे आपके और पोलर बियर रहती है। फिर डू you know के अंदर आपको कहता है टाइगा मीन्स प्योर और untouch in the Russian language. Taiga का मतलब क्या होता है रशियन लैंग्वेज के अंदर कि भाई ये चीज़ बिल्कुल प्योर है और किसी ने भी इसको टच नहीं किया है, ठीक है। बाकी यार यहाँ पे आपको यहाँ पे बर्फ़ पड़ा हुआ सीन दिखा रखा है नहीं जंगलों का कि भाई कैसे ये बर्फ़ से बिल्कुल कंप्लीटली ढके हुए हैं। उसके बाद चलो माय फ्रेंड्स आपको अब बताते हैं ग्रासलैंड्स के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे कहता है tropical grasslands, these occur on the either side of the equator and extended till the tropics. This vegetation grows in a area of moderate to the low amount of rainfall. कि भाई ये जो इस टाइप की आपकी ग्रासलैंड होती है ये आपके इक्वेटर से लेके आपके ट्रोप्स तक फैली हुई होती है और साथ में इसको ज़्यादा बारिश की भी यहाँ पे ज़रूरत नहीं होती। This grass can grow very tall about three to four metre in height. और ये जो आपकी घास होती है ज़्यादा बड़ी भी उग सकती है, तीन से चार मीटर तक इसकी हाइट यहाँ पे जा सकती है। फिर बताता है savanna grassland of Africa are this type of elephant, zebra, giraffe, deer, leopards are common in the tropical grassland. कि भाई जो आपके जिराफ होती हैं, हाथी होती हैं, जेब्रा होती हैं, डियर होती हैं, लियोपार्ड्स होती हैं, वो कॉमनली हमें इन इस टाइप की जो घास होती हैं वहाँ पे देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद आती है आपकी टेम्परेट ग्रासलैंड्स। फिर यहाँ पे बताते हैं these are found in the mid latitudes zones and in the interior part of the continent. कि भई हमें मिड लैटिट्यूड्स के अंदर देखने को मिलती है और हमारी कॉन्टिनेंट के अंदरूनी जो पार्ट रहते हैं वहाँ पे देखने को मिलती है। Usually grass here is short and nutritious. यहाँ पे जो आपकी घास रहती है थोड़ी छोटी रहती है और जो न्यूट्रियस रहती है वो रहती है। फिर बताते हैं wild buffalo, bisons, antelopes are common in the temperate region. और यहाँ पे जो आपकी वाइल्ड बफेलो होती हैं और आपकी जो इस टाइप के लियोपार्ड टाइप के जानवर होती हैं वो यहाँ पे कॉमन रहती हैं। बाकी यहाँ पे ट्रॉपिकल ग्रासलैंड की आपको एक पिक्चर गाइस दिखा रखी है। फिर कहते हैं थ्रोनी बसेस के बारे में और कहते हैं these are found in the dry desert like the region tropical desert are located on the western margins of the continents. कि भाई जो इस टाइप की आपकी होती है ना ये डेजर्ट के अंदर हमें ज़्यादा देखने को मिलती हैं या फिर वेस्टर्न मार्जिन्स रहते हैं ना आपकी जो कॉन्टिनेंट की वहाँ पे देखने को मिलती हैं।
फिर बताता है the vegetation cover is scarce here because of the scanty rain and scorching heat. यहाँ पे आपकी गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और बारिश कम होती है, इसलिए कोई ज़्यादा वेजिटेशन हमें यहाँ पे देखने को नहीं मिलती। Identify the desert region in the world map, can you name the great desert of the India. आपको कहते हैं कि भाई आप अपने इंडिया के जो ग्रेट डेजर्ट है उसका नाम हमें बता सकते हैं। फिर कहते हैं name some of the common animals of the desert which you have learned earlier, कि भाई आप डेजर्ट के कुछ ऐसे जानवरों का भी हमें यहाँ पे नाम बताओ जिनके बारे में आप पहले जान चुके हो, ठीक है। तो चलो माय फ्रेंड्स अब आपको आगे बताते हैं। तो ये जो पिक्चर है आपकी ये शो कर रही है आपको जिराफ आपके किस टाइप की दिखाई देते हैं, ठीक है। फिर हम आपको आगे कहते हैं if you reach the polar region you will find the place extremely cold, कि भाई अगर आप पोलर रीजन पे पहुंच जाओगे तो आप देखोगे कि भाई यहाँ पे तो बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है। The growth of natural vegetation is very limited here, और इसी वजह से जो वहाँ पे नेचुरल वेजिटेशन होती है उसकी ग्रोथ बहुत लिमिटेड होती है। Only mosses, lichens and very small shrubs are found here. यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई सिर्फ आपकी जो मोसेस होती हैं, लीचीज होती हैं और आपकी जो छोटी मोटी श्रब्स होती हैं वही सिर्फ हमें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। It grow during the very short summer, this is called the tundra type of vegetation. और यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई जब कभी थोड़ी बहुत गर्मी आती है तभी आपकी उग जाती हैं और इस टाइप की वेजिटेशन को हम टुंड्रा वेजिटेशन यहाँ पे कहते हैं। This vegetation is found in the polar area of Europe, Asia and the North America. यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई जो इस टाइप की आपकी वेजिटेशन होती है ये हमें देखने को मिलती है आपके यूरोप में, एशिया में और नॉर्थ अमेरिका के जो आपका पार्ट रहता है वहाँ पे। The animals have thick fur and thick skin to protect themselves from the cold climate condition. Seal, walruses, walruses, musk oxen, Arctic owl, polar bear and the snow foxes are some of the animals found here. और यहाँ पे बता रहे हैं कि भाई जो आपके सील्स होती हैं और आपके जो मतलब कि पोलर बियर होती हैं, इस टाइप के जानवर हमें यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। इनकी जो स्किन होती है, चमड़ी होती है, काफ़ी मोटी होती है और काफ़ी बड़े बड़े इनके शरीर पे बाल होती हैं। फिर आपको बताता है डू यू नो के अंदर grasslands are known by their different names in different region, कि भाई जो आपकी ग्रासलैंड होती हैं उनको हम अलग अलग रीजन में अलग अलग नाम से पुकारते हैं। फिर आपको बताता है ट्रॉपिकल ग्रासलैंड्स के बारे में और कहता है ईस्ट अफ्रीका सावना। वहाँ पे ईस्ट, ईस्ट अफ्रीका में हम इनको क्या कहते हैं, ईस्ट अफ्रीका सावना। फिर जो ब्राज़ील होता है वहाँ पे हम इनको कहते हैं कैम्पोस। वेनेजुएला में बोलते हैं लानोस। फिर टेम्परेट में ग्रासलैंड्स जो होती हैं ना आपकी, उनको अर्जेंटीना में बोलते हैं पेम्पस, नॉर्थ अमेरिका में बोलते हैं परायरी, साउथ अफ्रीका में वेल्ड, उसके बाद आपका जो सेंट्रल एशिया होते हैं वहाँ पे स्टीपी बोलते हैं और ऑस्ट्रेलिया में डाउन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद चलो माय फ्रेंड्स आपको आगे बता दें। फिर बताता है Salima's father showed her some photographs to the thick forest. In some of the photographs, Salima observed that the people were cutting trees and clearing the forest. Her father explained that the local people wanted their land for agriculture and settlement, so they clear up the forest. Salima started wondering if all forests are cleared, then there will be wild go. While the forest take its original shape again if people go on cutting the trees like this? Will there be enough oxygen, water vapour, timber, fruits, nuts available in the future? Do you agree with the Salima? Hold a discussion with your friends about the depletion of the diversify flora and fauna. Suggest some means to conserve them. उसके बाद दोस्तों आपको कहते हैं कि भाई जो उसका फादर होता है ना उसको कुछ पिक्चर दिखाते हैं, उन पिक्चर्स में जो कुछ लोग पेड़ों को काट रहे होते हैं वो भी आ जाते हैं। तो जो सलीमा होती है वो कहती है कि फादर अगर यहाँ पे सारे पेड़ काट दिए जाएंगे तो जो जंगली जानवर है वो कहाँ पे जाएंगे, क्या हम सांस ले पाएंगे, ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगी हमें, जो वाटर वेपर है हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर वो कैसे पहुँचेंगे। उसके बाद बताती है कि भाई जो जो आपके जानवर हैं ये सारे तो कहाँ पे जाएंगे। उसके बाद यार और भी बहुत सारी प्रॉब्लम हम-, हमारे पास यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगी, तो हम इसके बारे में कैसे डील करेंगे, कैसे कुछ करेंगे, तो इस बारे में आप सभी लोग सोचो और हमें कमेंट करके बता सकते हो। बाकी चलो यार जाने से पहले आपको कुछ पिक्चर शो कर देते हैं आपको आपके वालरस की, जो कि कुछ इस टाइप का दिखाई देता है, पोलर बियर आपका कुछ इस टाइप का रहता है, और साथ में यार जो आपका सील होता है गाइज वो कुछ इस टाइप का रहता है, ठीक है। जो ये सारे जानवर हैं आपके बहुत ठंडे इलाकों में पाए जाते हैं। बाकी यार हमारे चैप्टर को हम यहीं पे एंड कर देते हैं और नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो आप सभी को बहुत जल्दी देखने को मिल जाएगी। तो उसको सबसे पहले देखने के लिए चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलना और इस वीडियो को याद से अपने सभी दोस्तों के साथ में यार फैला देना, ठीक है। तो बाय बाय।